नमस्कार फर्स्ट पोस्ट में आपका स्वागत है मैं हूँ अमितेश मेरे साथ मौजूद हैं फर्स्ट पोस्ट के डिप्टी एक्सक्रूटिव एडिटर संजय सिंग उनसे बात करेंगे जिस तरह से गुजरात और हिमाचल परदेश को लेकर जो मतगरना चल लए है वहाँ उसके जो ट्रेंड आ रहे हैं उस पर क्या कहना है इनका क्या सोचते हैं जो ट्रेंड आ रहे हैं उसके मताविक हमाचल और गुजरात दुनों जगा बीजेपी की सरकार बनने जा रही है अगर यही रुज़ान रहे तो फिलाल बात करेंगे इन से और जानने की कोशिस ओवरॉल जो गुजरात का ट्रेंड है उसको किस रूप में देखते हैं आप देखे एक तो बीश में बीजेपी के लिए सही में एक स्केर सिचेशन हो गया था जब देर घंटे की मतगना के बाद वो लग रहा था कि कॉंग्रेस सर्च कर रही है और ऐसा पहली बार हमने देख 2007 में मुझे लगता है कि अल्ली ट्रेंड दिखा रही थी कि कॉंग्रेस जीत रही है और कॉंग्रेस दफ्टर पे dividend वह इं था है मतावाड में और उसके बाद फिर पता चला कि बीजेपी जीत रही है तो फिर इस बार इनीशाल ट्रेंट दिखाए कि बीजेपी आगे है और फिर ऐसा लगा कि कॉंग्रस काफी तीजी से पीछे से आगे आ रही है और अब लगता है अब का जो ट्रेंड है बीजेपी क्लियर उसमें मेजॉरिटी मार्क के आगे है 108-105 मतलब अलग अलग सूर्सेज दिखा रहे हैं यह क्योंने अनिमिटी है कि बीजेपी की सरकार वो बनने जारी क्योंकि इसमें जो ट्रेंड आ रहे हैं हम मान सकते हैं कि यह ट्रेंड स्टेबलाइज कर जाएगा लेकिन एक चीज़ देखने को मिल रही है चूकि सौरास्ट इलाके की अगर हम बात करें उनका रफली बाइन लार्ज देखिया जिसमें केशु भाई पटेल भी अपोज कर रहे थे उसमें केशु भाई पटेल उतने सक्षम वो नहीं थे एंगर जो था वो एक मुझे लगता था कि मैनिफाक्चर एंगर था नरेंद मोदी उसमें चीफ मिनिस्टर थे इस बार का जो एंगर था जो शुरू हुआ अमानत जो आरक्षन का इशु है और वो कहीं और मतलब चुनाव जैसे जैसे खतम हुआ मुझे लगता है कि उस समय में सबसे बड़ी नाराजगी उनके अंदर जो थी दो चीज़ों को ले करके है उन्हें पता है जो लड़के रिजर्वेशन के लिए पाटीदार लड़के फाइट कर रहे हैं और चोर मचाते हैं और उन्होंने गोलिया भी सही उनका एंगर ये जिस तरह का क्राकडाउन हुआ उनके अंदोलन के उपर जिसमें 14 लड़के मारे गए और कई सारे वो केसे रिजर्वेशन हुए वो स्टेट मचिनरी का जो क्राकडाउन था उस पर बहुत नाराजगी है और दूसरी उनकी नाराजगी यह है कि अगर उन्हें पता हैं हमें नहीं मिल सकता तो बाकी अगर जादियों को मिला है जैसे चौधरी इन पर्टिकलर उनको किस तरह से मिल गया है यह चीजें मिला करके और हार्दिक चुनाओं में एक फैक्टर थे किसी भी तरह से आप हार्दिक पटेल का जो सभाय हो रही थी उस इलाके में कम से कम वो सभा जो है वो बीजेप कॉंग्रेस की तरफ वो चला गया और बीजेपी को इसलिए कई जगा पे मुश्किलात का सामना करना परा है यही चीज़ देखने को मिला चुकि राजकोट में हमने रैली कभर की थी हर्दिक पटेल की उस रैली में जिस तरह की भीड थी और जो एक करें में जो बात थी अनामत को लेकर नहीं था उस वक्त दूसरे फॉर्म में सामने आया था उसमें था कि बीजेपी को हराना है और इस एंगिल से उन लोगों ने अपना केंपेंज चलाया उसका असर कहीं ने कहीं दिखा चुकि उस वक्त यह डावट पुल था लग रहा था जो पटेल अब तक पिछले दो तीन दसक से लगातार बीजेपी के साथ रहें वो क्या बीजेपी छोड़कर कोवरेंस के साथ जाएंगे कि नहीं इसको लेकर चर्चा एक हो रही थी लेकिन कहीं कहीं लग रहा है जो भीड थी वोट में ट्रंसलेट होती दिख रही है उस लाके में कि एक और चीज है जिस लाके कि आप बात कर रहे हैं वहां से चीफ मिनिस्टर जो है वीजे रुपानी वो खरे हुए वो सेफेस्ट सीट वीजेपी के लिए है वहां से वजुवाई वाला पहले रिप्रेसेंट करते रहे नरदे मोदी ने किया अभी वीजे रुपानी चुनाव लग रहे हैं पहले वो जीत के वही से और भोव शकल में है कभी आगे होते हैं कुछ मैट उसे फिर कभी पीछे हो जाते हैं यह वही चीज जो पाटिदार फैक्टर का जो एंगर है वो उसी को परिलक्षित कर रहा है या महिसाना में जहां डिप्टी चीफ मिनिस्टर नितिन पठेल आगे पीछे आगे पीछे हो रहे हैं वो उसी का नतीजा है यह फैक्टर जो है निश्चित रूप से इस चुनाओं में बीजेपी को जो कहते हैं सगन मेहनत हलाकि बीजेपी हर चुनाओं में बहुत मेहनत करती है लेकिन यहां पर उन इलाकों में हादिक पटेल का जो फैक्टर है वो सौरास्ट और फिर आप चले जाईए उधर महिसाना का नौथ में इलाका उसके आगे उनका जो इंफुएंस का दायरा है वो काफी लिमिटेड हो जाता है बीजेपी के अध्यक जीतू वगानी वह इंट्रेस्टिंग ली आगे है और लगतार आगे वह चल रहे हैं वह भी पटेल हैं वह भी पाटीदार हैं वह आगे चल रहे हैं तो यह चुनाओ सदेनली वह बढ़ा इंट्रेस्टिंग हो गया हिमाचल में देख रहा हूं कि धूमल अभी थोड़ी दर पहले मैंने जिसमें वह पीछे हैं बीजेपी बहुत अच्छे मार्जीन से जीत रही है वहां लेकिन धूमल उनके चीवनिस्टियल का इनिडेट वहां पीछे हैं य एक सो साथ क्या एक सो सोलर क्रॉस करेगा नहीं भी करेगा तो बाई साल की इनकम्मेंसी के बाद अगर बीजेपी इतना ले जाती ये सीट तो बहुत बड़ी चीज़ है इसमें अगर आप देखेंगे तो जीत जो है जो बीजेपी के लिए सबसे बड़ा फैक्टर था गु बात करें पटेलों के अलावा बाकी जो अधर कास्ट से चाहे उसमें किसानों की बात करें किसानों की नराज़गी कई मुद्वों को ले कर दिख रही है बाई साल का जो एंटी इनकम्मेंसी रहता है कितना भी अच्छा कोई काम करें नहीं उसके बाद 22 साल अगर आप सत्त बाकी तीन एरिया में बीजेपी का आगए होना क्या फेक्टर रहा देखिए ये बहुत बड़ी चीज है कि 22 साल के बाद बीजेपी अगर आ रही है तो 25-27 साल वहां राज करेंगी और फिर अगले चुनाओं में क्या होगा उसकी बात अभी क्यों करें कॉंग्रेस वहां 1990 स सीनिर लीडर या पार्टी ने बिल्कुल ही ध्यान नहीं दिया हिमाचल में वो पूरे शक्ति लगा है उन्होंने तीन अलपेज जिगनेस और हरदिक पटेल पे दाओं लगा है अलपेज जिगनेस में सो मच फाक्टर नहीं मानता हूं मुझे लग रहा था कि उनका पर आप रख लीजेए 27 साल अलडी जिस समय कॉंग्रेस बाहर है उसके बावजूद अगर कॉंग्रेस को जनता वहां वोट देकर लाने की ठीक है टफ फाइट वो एक मतलब एक टफ फाइट की सिचेशन कॉंग्रेस दे गई वह अपने आप में कॉंग्रेस कह सकती है उनके चलेगी और सबसाइट कर जाएगी अंत में ये है कि 22 साल सरकार चलाने के बाद BJP अगर सकता में वापिस होती है तो यह बहुत बड़ी चीज़ बीज़ेपी संगतन क्लिए बीजेपी के नेता के लिए बीजेपी के कारेकरता के लिए क्योंकि एक समय में बीजेपी के साथ सबसे जो गरवर चीज थी और जो नरेंदर मोदी ने आकर के करेक्ट की वो बीजेपी सत्ता में तो आती थी लेकिन एक टर्म के बाद रुक नहीं पाती थी नरेंदमूदी ने उस टर्म को डिफाई किया बीजेपी ने मोदी के चेहरे को आगे किया मोदी के जो पंदरा सालों के कारेकाल रहा उसको देखते हैं उसी के बिना पर एक तरस बीजेपी ने वहाँ पर भोट मांगा जो महांतम नेता गुजरात ने जो दिये महातमा गांदी और सरदार पटेल उस ट्रेनी में जाकर के उनके मतलब नमबर तीन के पादान पे वह जाकर के वहाँ करे होते हैं पहले उन्हें चोटा सरदार का जाता था था अँब चोटा सरदार नहीं कहते हैं लेकिन सीधे सीधे सरदार पटेल से तुलना करना भी वह बेमानी वो चीज होगी क्योंकि दो समयकाल दो काल खंड के दो अलग-अलग नेता है लेकिन मोदी का मैजिक है मोदी का एक परसोना है जो बीजेपी को नहीं भी वोट कर रहा है उससे बात कीजे तो कहेगा मोदी जी के बारे में वो गलत बाते नहीं कहता और ये गुजरात तक ही मोदी का फेनोमेना लिमिटेड नहीं है अपने उत्तर प्रदेश चुनाओ देखा वो चुनाओ तो मोदी के नाम पे हुआ योगी आदितना तो बाद में चीफ मिनिस्टर गुए न और उनका टेस्ट आया अभी जो निकाहे चुनाओ हुए उसमें तो ये मोदी ने अपना परसोना जो बनाया है हमारे हाल देखें दो चीज पे आप ब्रॉडली देखेंगे लोग वोट करते हैं एक डिलिवरी और दूसरा यह है कि सिंसेर टू भी वह काम करते रहना सिंसेरिटी से जिसमें की डिलिवरी नेता कर रहा हो उस केस में लोग वोट देते हैं आप यही क्यों आप 2009 क चुनाओ देख लीजिए लोगों को लगा कि मनमोहन सिंसेर हैं तो उन्होंने वोट दे दिया मनमोहन सिंग को भले ही दो यूपीए टू बहुत ही खराब सरकार रही हो साहिद आज तक के भारत की इतिहास में सबसे खराब यूपीए टू रही हो जबकि ज्यादा बहुमत स से उनको जिता करके लाई थी आप बाकी स्टेट्स में देखिए वेस्ट मिंगॉल देखिए वह मताब एनरजी को बड़ा ज्यादा बड़ा मैंडेट मिला आप औरेसा देखिए आप मध्यप्रदेश देखिए आप 36 गर देखिए रास्तान में जब वसंदरा राजे को बी इस्टी उसके बावजूद अगर बीजेपी जो स्टेट सबसे ज्यादा जहां बिजनेस और ट्रेडिंग कम्यूनिटी या अंत्रेप्रेनियर या इंडेस्टिलिस्ट हैं अगर वो प्रदेश बीजेपी को वापस चुनाओ लेकर के आ रहा है कि इन दो डिस्रप्टिव जिसका असर दिख रहा है सौराज चिलाके में दोनों में से बड़ा फेक्टर आप वोट शेर जो कम हो रहा है बीजेपी का बीजेपी के सीटें कम हो रही है पहले के मुकाबले इसको किस रूप में देखते हैं जीस्टी नोट बंदी या फिर पटेल फेक्टर। तो मुझे लगता है राहूल गांदी का एक्सेसिफ थ्रस्ट जो था वह बिकार था दूसरा जीएस्टी को लेकर के पॉकेट्स में वह था जीएस्टी से ज़्यादा दीद के टैक्स तो पहले भी था जो जीएस्टी के फाइलिंग में तर तमाम तरह की पिछिदिया हैं उसक का मतलब पटेल का एक सब्सेंटिफ देखिए क्योंकि कई बार जो जाती वाली चीज होती है और जो एंगर होता है वो परस्टनल फिर एंगर होता है तो वह फैक्टर मुझे लगता है जो नंबर ऑफ सीट्स देख रहे हैं वह पाटिदार फैक्टर के कारण है आप सही करे सुमच क्योंकि जीएसटी के कारण जहां नाराजगी थी भी वह बाद में जब रिव्यू होना शुरू हुआ तो उसके बाद वोटिंग तक जाते जाते क्योंकि वह बीजेपी के कोर सपोर्टर्स थी उनकी नाराजगी कम होगी या तो घर बैठ है रहे है जाकर के अंतर मे बताते दिखें बहुत सारे लोग क्योंकि जीएसटी भरने में परशानी हो रही है नाराजगी यह फिर भी करने लिए इन कदम अच्छा है अगर जो लग रहा है कि बीजेपी यह चुनाओ जीत रही हो डिसाइसिवली जीतेगी क्योंकि मालीजी आप हंड़ेट का आकराफ 107 पे जाते हैं या थोड़ा आगे होते हैं या थोड़ा पीछे होते हैं तो यह जो दो मुद्धे रहुल गांधी लगातार पिछले साल 2015 के नौंबर से जब आठ नौंबर के बाद से उठा रहे हैं पहले डिमोनेटाइशन और फिर जीएस्टी को उन्होंने गबबर टैक्स का है तो वह दूनोंओं इस्टल हो जाते हैं तो जब आप धृत द्रीपूरा नागा लाइंड के चुनाव में जाएंगे तब आप इनकी बात नहीं कर सकते जब परनाटक में जाएंगे तो उनकी बात आप नहीं कर सकते क्योंकि यह इशू सेटल्ड है और अगले तीन महीने में जो भी पिचे दिया होंगे आम शोर सरकार उसको वो रेक्टिफाई कर लेगी तो यह इशू आप ऐसे इशू को उठा करके चल रहे थे जो इशू लोगों के बीच में इतना फोर्सफूल नहीं था मुझे लगता है कि एक वो चीज होगी जो कॉंग्रेस के लिए मतलब सोचने वाली बात होगी और सताने वाली बात भी होगी क्योंकि आप जो जेन्विन इशू हैं उनको छोर करके आप क्लिशेड वर्ड्स में लग गए जहां आप गपर सिंग से उनका एक फाशिनेशन है जो फाशिनेशन इसके बाद चला जाएगा दूसरा एक और भी इंपॉर्टन इशू है जिसका इंट्रेस्टिंग फॉल आउट है और कॉंग्रेस को उसके फिर सोचना होगा कि राहुल गांधी को जिस समय में नौन हिंदू के और वो शिव भक्त जन्हें उधारी हिंदू हो गया थे उसका कोई फाइगा मिला क्योंकि अगर पाटिदार है तो डिस्प्रोपोर्शनेट जो कफरेज है और यह कॉंग्रेस में दिलवाया है तो मुझे लगता है कॉंग्रेस को यह सोचने की बात होगी कि आप तीन जो पिशल रही है नौर्थ गुजरात की बात करें सेंटरल गुजरात और अवरॉल गुजरात में कॉंग्रेस जो पीछे चल रही है आपको लगता है कि जो लोगों में एक एंगर था 22 सालों के सासरों के खिलाब जो भी गुस्ता था जो भी एंटि-ीनकंविंसी थी उसको भुनाने के लिए Congress का कोई local leadership नहीं था दमदार leadership नहीं था और करता उतने मजबूत नहीं थे Microw management जिसकी बात करते हैं वो नहीं था जिसके दम पर Congress उस एंगर को भुना नहीं पाई इसलिए Congress का ये हाल है Microw management Congress काफी समय से संगटन पे काम Congress ने करना छोड़ दिया है कॉंग्रेस ने पता नहीं जमाने से सोनिया गांधी का राज रहा हो या बहुत सारे समय से राहूल गांधी वो चला रहे हैं वो प्रेस कांफरेंसेज और दूसरे सरकार की खामियों के बूते पे चुनाव जीतना चाहती और इस बार वो तीन लोगों को लेकर के आई और उन तीन को नेता करा कर दिया और अपने सारे नेता को बैक्राउंड बे उन्होंने धकेल दिया अब इसका नतीज़ा ये होगा कि मान लीजिए आप हिंदू जनेउधारी हिंदू हो गए आप अलपेश, जिगनेस और हर्दिक के बूते पे आप चुनाव लड़ने चलेगे तो आपका जो अपना वरकर्ग है वो इस समय में गुजरात के अंदर काफी डिमोर्लाइज़ फील कर रहा होगा क्योंकि कॉंग्रेस की जो भी संख्या आती है और अलपेश और जिगनेस अगर जीत जाते हैं तो वो सडिनली वहां के फेस हो जाएंगे कॉंग्रेस के तो कॉंग्रेस के अंदर का घमसान बढ़ेगा आप ये देखें कि अगर आप करनाटका में जाएंगे और जन्यूधारी हिंदू जब हो करके रहुल गांदी अगर वहां जाते हैं तो क्या उसका डिविडेंट कॉंग्रेस को मिलेगा तो ये जन्यूधारी हिंदू का जो जो फेल मना जाएंगे प्राइड फिल करते हैं वो कौन से यूग में किया जाता था आज आप जन्यूधारी हैं कि नहीं है मुझे नहीं पता मैं जन्यूधारी हूं कि नहीं मैं जन्यूधारी पहना तो ये जो वो है ना कि जन्यूधारी दुजा ट्वाइस बॉर्ण राहुल की यही गलती रही चुकि नरेंदर मोधी जो चाहते थे अपनी पीछ पर खिलाना चाहते थे राहुल गांधी को फरस्ट पेज के चुनाव के तक हम देखें तो कहीं ने कहीं BJP कॉंगरेस के मुद्दे के इर्द अपना जबाब देती रही लेकिन सेकंड फेज आते आते जिस तरह से नरेंदर मोधी ने अपने तरीके से अपने जो उनका जो गेम प्लान है उसमें कॉंगरेस को कहीं ने कहीं लेने में सफ़ल हुए कि एक कि अगर आपके पास संगठन नहीं है और संगठन को आप बिल्ड नहीं करते हैं तो दूसरा है कि आपके नेता के अंदर इतना ओज होना चाहिए इतना तेज होना चाहिए और इतना जंता के बीच में मतलब वो प्रवा होना चाहिए जो वेव कहते हैं तब आप जाक मंत्री का चुनाव होगा तो विजय रुपानी जो कि खुद आगे पीछे कर रहे हैं विजय रुपानी का क्या वहाँ पर एक उनका वजूद है आप उसको खुद समझ सकते हैं जिस तरह से गुजरात चुनाव के दवरान दिखा भी विजय रुपानी की कोई चर्चा नहीं जो खुद मुख्यमंत्री अपने सीट पर फसा हुआ है कोई करेकरता भी उन से अगर देखा या तो कोई क्रेज ऐसा नहीं लगा कि विजय रुपानी चीफ मिनिस्टर भी है मोदी के नाम पर चुनाव लगा गया ऐसे में पटेल आंदोलन जो चला था तमाम इसूज थे के बजाए किसी और को मुख्यमंत्री बनाएगी कि हमें गंडे का इंजार करना चाहिए कि विजय रुपानी अंधता जीते हैं या हरते हैं अगर वो हरते हैं तो फिर सरकार बनाने की प्रक्रिया जो होगी बहुत इंट्रेस्टिंग होगी और हमारे और आपके जैसे लोग के लिए काफी सारा काम रहेगा कि नया चीफ मिनेस्टर कौन होता है और पटेलों को तो बीजेपी मतलब फिर से क्योंकि वो उनके साथ रहे थे सीटों भी उन्होंने बावन लोगों को सीट दी है वो चीजे धीरे दीरे डियू कोर्स में मुझे लगता है बीजेपी वो मै जिनका कहना है कि विजे रुपानी को ले करके थोड़ा और इंद्जार करना होगा हला कि फिलाहल जो आंकड़े आ रहे हैं उसके हिसाब से बीजेपी की सरकार घुजरात में भी बनने जा रही है लेकिन विजे रुपानी का भविश क्या होगा क्या मुख्मंत्री दोबार को बीजेपी सामने लाएगी इसको जानने के लिए थोड़ा और इंद्जार करना होगा नमस्कार